दोस्तो अभी पर रिसेल्टी Qualcomm ने लॉंच करते एक निया प्रोस्तोर Qualcomm Snapdragon 675 नाम करके जो कि दोस्तो वेसिकली डिजाइन ने मिड रेम स्पार्टपोन के लिए और एक दोस्तो एकसेटिंग न्यूज है कि वहाँ पे उसी लॉंच में साउमी ने अनौन्स करते है कि ये प्र Qualcomm Snapdragon 675 के अंदर आपको बहुत सारे कमाल का अपग्रेडेशन देखने हो मिलेंगे Qualcomm Snapdragon 660 & 670 की कंपरेजन में हाला कि दोस्तो ये प्रोस्तोर Qualcomm Snapdragon 710 से स्लाइटली लॉयर है पर दोस्तो आपको Qualcomm Snapdragon 675 के अंदर बहुत सारे अच्छे इंप्रूमेंट्स भी देखने हो और में इस वीडियो में आपको Qualcomm Snapdragon 675 के बारे में सबी डिटेल इन्फरमेसन देने माला हो सो गाइस लेट्स विए इन दोस्तों Snapdragon 675 प्रोसर अभी रिसेंटली लॉंच हो है और ये Qualcomm का लैटेस्ट चिप सेट है मीडरे स्पर्पोन के लिए यहां पे दोस्तों बता जा रह ब्राउजिंग टाइम देखने हो मिलेगा Qualcomm Snapdragon 670 के कंपरेजन में तो डेफिनली दोस्तों आप यहां पे एकस्पेक्ट कर सकते हैं कि आपको Qualcomm Snapdragon 660 के कंपरेजन में आपको कितना अचा परफांस देखने हो मिलेगा साथ में दोस्तों यह प्रोसर आपको मेंडरे स्परपोन पर देखने हो मिलेंगे तो डेफिनली दोस्तों आगले बार जो भी मीडरे स्परपोन आएगा अगर वहां पे Qualcomm Snapdragon 675 होगा तो डेफिनली दोस्तों हमें एक बहुत अच्छा गेमिंग परफांस देखने हो मिलेगा साथ में दोस्तों इस प्रोसर के बासे आपको बहुत कोटेक्स A76 बेस जिनका clock speed होगा 2 GHz और बाकिक जो 6 कोड़े को देखने हो मिलेंगे हो कोटेक्स A55 जिनका clock speed होगा 1.7 GHz यहां पे दोस्तों दो कोटेक्स A76 वेस प्रोसर मिलेंगे बसे आपको बहुत तगड़ा परफांस इस प्रोसर के अंदर देखने हो मिलेगा साथ में दोस्तों आपको यहांपे मिलेगा high resolution depth sensing and multiple camera का support तो definitely दोस्तों आप इस फोर में बहुत अच्छा depth photos यानि की portrait photos भी ले पाएंगे और यहांपे दोस्तों की interesting बात है कि यह processor 5x optical zoom तक support करते है इनी telephoto lens के अंदर यानि की दोस्तों हमें पहले जो processor देखने हो मिले थे मतलब Qualcomm Snapdragon 600 series के अंदर उनमें आपको 2x optical zoom देखने हो मिला था पर अभी दोस्तों इस processor के अंदर Qualcomm Snapdragon 675 के अंदर आपको 5x optical zoom का support देखने हो मि मिलेगा यह सब features के अलवा है दोस्तों इस processor का जो और एक main highlighting feature होगा होगा AI यानि के artificial intelligence यहांपे दोस्तों कंपनी बता रहे है कि यह processor mainly design किया गए artificial intelligence के लिए जहांपे दोस्तों आपको बहुत सारे AI based performance दिखने हो मिलेगा तो देफिनली AI के मामले में भी यह processor बहुत अच्छ 35 के साथ में market में launch होता है और यहांपे दोस्तों report के ही सबसे बता जारेगी sound क्या me A3 और of me success बहुत जल लांच हो सकता है यह processor के साथ में इसके बार में दोस्तों आपका क्या opener है मुझे लगता है दोस्तों अगर sound क्या me A3 यह processor के साथ आता है तो definitely दोस्तों हमें बहुत पहले यह processor को लेके market में आता है आपके लिए दोस्तों यहांप एक छोटा सा पोल है जहांपे आपको select करना है कि आपके सबसे कौन से company सबसे पहले यह processor को लेके market में launch कर सकता है कोई भी smartphone मेरे सबसे दोस्तों अगर कोई भी company यह processor को लेके market में सबसे पहले आता है तो definitely दोस अच्छा रेल्फूल लगाओ तो इस वीडियो को लाइक करने साथ प्लीज सेर करदेना अगर आपके मन में कोई भी सवाल है कोई भी सव इससी टोपिक के बारे में या किसी और टोपिक के बारे में तो आप नीचे कमेंट करदेना मैं आपका रिप्ले जरूर दूँगा उल्दयली जरी करदेना अपके में एके बारे में याओ नीचे करदेनमे